तो कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं एक्सरसाइज 2.2 का क्वेश्चन नंबर 5 टू 11, ठीक है। और इससे पहले के जो भी क्वेश्चंस हैं वो मैंने ऑलरेडी सॉल्व करवा दिया है, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जा करके उस वीडियो को देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा, ये आपका फिफ्थ क्वेश्चन है। इसमें देखो क्या बोला जा रहा है कि if 2 sin square theta plus 3 sin theta is equal to 0 then find the permissible values of cos theta। अब इसके बारे में कभी आपने सुना है permissible values of cos theta? नहीं सुना है ना, तो अब सुन लीजिए। यहाँ पे सुनिए, साइन और कॉस के बारे में हम थोड़ा चर्चा करेंगे, साइन थीटा और कॉस थीटा के बारे में, ठीक है। तो ये जो आपका साइन थीटा होता है ना, इसका जो वैल्यू होता है ना वो माइनस वन और प्लस वन के बीच में होता है, ठीक है। Same to same cos theta के साथ भी होता है, देखो माइनस वन और यहाँ पे प्लस वन। बात समझ में आ रही है? यानी कि साइन थीटा का वैल्यू माइनस वन हो सकता है, प्लस वन हो सकता है और इन दोनों के बीच में हो सकता है, इसके इधर या फिर इसके इधर नहीं जा सकता, ठीक है। आपने देखा भी होगा, आप जो टेबल मैंने आपको याद करवाया था उसमें जरा याद कीजिए। अगर मैंने आपसे साइन जीरो डिग्री पूछ लिया तो फिर आप ध्यान से देखो जी, प्रूफ के साथ बता रही हूँ, ठीक है, ऐसा नहीं अपने मन से नहीं बोल रही हूँ, आप इधर देख लो ना। साइन जीरो पूछा तो फिर आप बोलोगे जीरो, ठीक है। तो साइन जीरो डिग्री आ रहा है जीरो, देखो इसके और इसके बीच में आ रहा है, हाँ जी हाँ उसी के बीच में आ रहा है, ठीक है। अच्छा मैंने ये पूछ लिया तो फिर वन अपॉइंट टू, तो बताओ वन अपॉइंट टू इन दोनों के बीच में ही आ रहा है ना। उसके आगे थोड़ा चलो फोर्टी फाइव डिग्री, तो आप बोलोगे वन अपॉइंट रूट टू, तो इसके बीच में ही आएगा, ठीक है। वैसे ही आगे चलेंगे तो अगर मैं सिक्सटी की बात करूँ तो देखो यहाँ पे ये आ रहा है, अगर मैं नाइन्टी की बात करूँ तो आप बोलोगे वन, तो देखो ना वन हो सकता है, यहाँ पे क्या लिखा है लेस देन और इक्वल टू वन, यानी वन रहा तो भी चलेगा, माइनस वन रहा तो भी चलेगा। अच्छा टू सेवेंटी की बात कर लेते हैं, टू सेवेंटी नहीं वन एटी, वन एटी का हमने याद किया था ना, कितना होता है साइन वन एटी होता है आपका जीरो जीरो, तो देखो ये दोनों के बीच में आ रहा है, है ना, इन दोनों के बीच में ही आ रहा है ना, क्योंकि देखो अगर मैंने यहाँ पर नंबर लाइन ड्रॉ कर दिया, ध्यान से देखना, इधर हो गया जीरो, इधर हो गया प्लस वन, इधर हो गया माइनस वन, तो इसके इसके बीच में ही तो आता है ना जीरो, तो चलेगा ना, ठीक है। फिर उसके आगे अगर मैं आपसे पूछूं टू सेवेंटी बता दीजिए, अब टू सेवेंटी कैसे निकालोगे, कोई बात नहीं है, मैंने आपको बताया है ना कैसे निकाला जाता है साइन टू सेवेंटी। देखो एकदम ध्यान से देख लीजिए, बस इसको समझ लीजिए ये कंसेप्ट। ये जो साइन टू सेवेंटी है, ठीक है, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पे मैंने साइन टू सेवेंटी लिख दिया, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, मैंने आपको बताया था ना टू सेवेंटी प्लस जीरो डिग्री, ठीक है। अब देखो ये कौन से एक्सिस पे आ रहा है, जरा देख करके बताइए कौन से पे आ रहा है, ये वाई पे आ रहा है, वाई पे रहता है तो फिर चेंज करना होता है साइन को किसमें, कॉस में, इधर जीरो है तो लिख दो इधर जीरो डिग्री, ठीक है। कॉस जीरो कितना होता है, अच्छा कॉस जीरो यहाँ पे लिख देते हैं, कॉस जीरो, जीरो डिग्री होता है वन, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या आ जाएगा वन। अब प्लस में कि माइनस में, तो यहाँ पर क्या है टू सेवेंटी प्लस जीरो, यानी कौन सा क्वाड्रेंट आएगा, ये होता है टू सेवेंटी प्लस जीरो, यानी फोर्थ क्वाड्रेंट। फोर्थ क्वाड्रेंट किसका घर होता है, कॉस और सेक का। यहाँ पर क्या है, साइन है, इसको मत देखना, इसको देखा तो पक्का गलती करोगे। देखना किसमें है, सब कुछ इसी में देखना है, इधर नजर भी नहीं घुमाना, ठीक है, इधर बस लिखना है, इधर देखना है, ठीक है।
तो ये किसमें आएगा, ये जबरदस्ती इनके एरिया में जा रहा है तो फिर इसको माइनस में रहना पड़ेगा, यानी कि माइनस वन। तो साइन टू सेवेंटी डिग्री क्या होता है बच्चे लोग, माइनस वन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया माइनस वन। अभी इसके आगे आप चाहे जितना भी कर लो, इसके देखो माइनस वन और वन के बीच में ही आपको साइन थीटा मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा और कुछ मिलने ही नहीं वाला। बात समझ में आ रही है? आगे करके देख लो, थ्री सिक्सटी करके देख लो, या फिर उसके आगे जितने भी एंगल्स आपको समझ में आते करके देख लेना, ठीक है। यानी मैं आपको बताना क्या चाहती हूँ कि ये जो आपका साइन है ना, साइन थीटा, ठीक है, ये जो है इसका परमिसेबल वैल्यू क्या हो जाएगा, माइनस वन और वन के बीच में, ठीक है। माइनस वन भी हो सकता है, वन भी हो सकता है, और उन दोनों के बीच में भी हो सकता है। उसी तरीके से कॉस थीटा का भी होता है, आप चाहो तो इधर करके देख सकते हो, पूरा ऐसे इस प्रकार से करके देखो, आपको हमेशा कॉस थीटा का वैल्यू इन दोनों के बीच में ही मिलेगा। माइनस वन वन मिल सकता है, लेकिन इसके इधर यानी कि माइनस टू या फिर प्लस टू नहीं मिलने वाला, और अगर वो मिला तो फिर आप उसको नहीं लोगे। जैसे अभी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो अगर इसका मतलब इसके इधर का वैल्यू आया ना तो फिर हम उसको नहीं लेंगे, क्योंकि कॉस थीटा का परमिसेबल वैल्यू इन दोनों के बीच में ही होता है, ठीक है। उसी प्रकार से साइन थीटा का भी। बात समझ में आ रही है आपको? ओके, तो अगर आपने ये, अ, इतना कंसेप्ट समझ लिया फिर तो क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स आपके लिए कुछ भी नहीं है। तो चलिए मैं एक काम करती हूँ, फटाफट से इसको रफ करती हूँ, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, two sine square theta plus three sine theta which is equal to zero, ठीक है। हमें फाइंड क्या करना है, permissible values of cos theta, ठीक है। तो कैसे करेंगे, ध्यान से समझिए इसको, जरा हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखो इधर साइन थीटा, इधर भी साइन थीटा, तो साइन थीटा को हमने क्या किया, बाहर ले लिया, ठीक है। तो अंदर क्या आएगा, टू, और यहाँ पे देखो क्या था, साइन स्क्वायर थीटा दो बार था, तो एक तो बाहर ले लिया, मतलब अभी एक बचा हुआ है इधर, plus three which is equal to zero. अब मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, ऐसे लिख सकती हूँ ना, sine theta which is equal to zero, और क्या लिख सकते हैं, two sine theta plus three which is equal to zero. फिर यहाँ पे लिखेंगे sine theta is equal to zero, और ये साइन थीटा का तो वैल्यू अभी यहाँ पे हमको मिल चुका है, इधर से ज़रा देख लेना, यहाँ पे साइन थीटा का वैल्यू क्या मिलेगा, sine theta which is equal to plus three को ले लो उधर तो माइनस थ्री, टू को उधर ले लो तो अपॉन में हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको साइन थीटा के ना दो वैल्यूज मिले हैं, एक तो जीरो मिला है, दूसरा क्या मिला है, माइनस थ्री अपॉन टू। तो आप कौन सा कंसिडर करोगे बताइए। अभी अभी मैंने आपको बताया था ना कि ये जो आपका साइन थीटा है इसका जो, अ, मतलब वैल्यू रहेगा वो ना माइनस वन और प्लस वन के बीच में ही आता है, ठीक है। तो ये ज़ीरो तो हम ले सकते हैं क्योंकि ज़ीरो इन दोनों के बीच में आता है। अच्छा अब आप सोचिए क्या मैं इसको ले सकती हूँ, अच्छा इसको थोड़ा सॉल्व करने की कोशिश करिए, तो क्या आएगा, माइनस तो पहले आ जाएगा, टू वन ज़ा two, one point five, one point five मतलब इसके इधर आ रहा है तो नहीं चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि since साइन थीटा, ठीक है, साइन थीटा क्या होता है, ग्रेटर देन और equal to minus one and less than और इक्वल टू प्लस वन, ठीक है। So therefore sine theta is not equal to minus three upon two, ये जो साइन थीटा है वो इसके इक्वल नहीं हो सकता। सो देयरफॉर साइन थीटा क्या होगा, कौन सा वैल्यू हम कंसिडर करेंगे, ये वाला, ठीक है। साइन थीटा आ गया जीरो। लेकिन क्या हमको साइन थीटा बताना था क्वेश्चन में, जरा देखिए, ये तो कॉस थीटा पूछा गया है, कोई बात नहीं, हम लोग बता सकते हैं कैसे। आपको वो तीन आइडेंटिटीज याद है कि नहीं, उनको तो एकदम अच्छे से याद करना ही है, आप सोच लो बस, उसको याद किए तब तो समझ लो आधा ट्रिग्नोमेट्री आपको मतलब आ ही जाएगा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वो तीनों आइडेंटिटीज है, उन्हें आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा। तो क्या बताया था मैंने, पहली आइडेंटिटी यहाँ पे लिखते हैं वी नो दैट, हम जानते हैं ना, क्या जानते हैं, sine square theta plus cos square theta is equal to क्या होता है, वन होता है। अभी साइन के प्लेस पे, साइन थीटा के प्लेस पे इसका वैल्यू रखो तो जीरो का square plus cos square theta which is equal to क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, है ना, ऐसा ही होगा। अब उसके बाद जीरो का स्क्वायर करोगे तो यहाँ पे जीरो, यानी cos square theta is equal to क्या आ गया, वन आ गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे, अ, स्क्वायर रूट ले लेंगे तो फिर क्या होगा, taking square root on both sides. तो जब आप ऐसा करोगे, इधर लिख दूं मैं स्टेटमेंट, चलिए लिख ही देती हूँ, है ना, taking square root on both sides. तो जब आप यहाँ पे स्क्वायर रूट लेंगे तो कॉस थीटा का वैल्यू आपको क्या मिलेगा, cos theta which is equal to यहाँ पे आ जाएगा plus minus root over one. अब स्क्वायर रूट ऑफ वन कितना होता है, क्या होता है, वन ही होता है, square root of one is one. तो यहाँ पे हम लिख देते हैं फाइनल आंसर की therefore cos theta is equal to plus minus square root of one is one, ठीक है। तो कॉस थीटा का वैल्यू यहाँ पे क्या आ गया, प्लस वन और माइनस वन, ठीक है। तो प्लस वन रहा तो भी चलेगा, माइनस वन रहा तो भी चलेगा, है ना। क्यों, इसका रीजन यहाँ पे लिख करके आप दिखा सकते हो, cos theta lies between plus one and minus one, ठीक है। तो ये लीजिए यहाँ पे आपका फिफ्थ क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, फिफ्थ के जैसा ही है। देखो इसमें ये दिया गया है two cos square theta minus eleven cos theta plus five which is equal to zero, then find the possible values of cos theta, ठीक है। कॉस थीटा का यहाँ पे वैल्यू आपको बताना है, तो कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल है, ध्यान से देखिएगा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो आप सभी लोगों ने सॉल्व किया ही है, किया है ना। तो जैसे आपने क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व किया है उसी प्रकार से इसको भी करना है। कैसे करोगे, चलो आपको बताती हूँ। यहाँ पे देखो, इधर देखने का, इधर क्या है कॉस थीटा, इधर भी कॉस थीटा, बस हमारा काम हो गया। ऐसे ही तो रहता था ना क्वाड्रेटिक इक्वेशन, कैसे रहता था, इधर एक्स स्क्वायर और यहाँ पे एक्स और यहाँ पे कुछ कॉन्स्टेंट रहता था इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। तब हम इसको कैसे सॉल्व करते थे, तो सेम तरीके से इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। देखो बस आपको ये चीज़ देखना है ना कि इधर जो है वही यहाँ पे रहना चाहिए, ऐसा नहीं कि इधर साइन है इधर कॉस है तब नहीं चलेगा, ठीक है। इधर साइन है तो इधर भी साइन रहना चाहिए, इधर कॉस है तो इधर भी कॉस रहना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, two cos square theta Minus eleven cos theta plus five which is equal to zero. तो हम क्या करेंगे, इधर देखो क्या है, टू है ना, तो टू इंटू यहाँ पे क्या है देखना ज़रा, फाइव है, तो मल्टीप्लाई कर दो, टेन आ जाएगा, ठीक है। तो अभी टेन के आपको दो फैक्टर्स बताने हैं, जब आप मल्टीप्लाई करो तो आपको क्या मिलना चाहिए, टेन मिलना चाहिए, प्लस या माइनस करने पे क्या मिलना चाहिए, माइनस इलेवन मिलना चाहिए। तो कैसे मिलेगा जरा सोचिए, फाइव टू ज़ा टेन, नहीं ये तो नहीं हो सकता। अच्छा टेन वन ज़ा, हाँ ये हो सकता है। देखो टेन इंटू वन और ये दोनों अगर मैं माइनस में कर दूँ तो फिर मुझे माइनस इलेवन मिल सकता है। तो क्या करेंगे हम, ऐसे लिखेंगे यहाँ पर कि टू कॉस स्क्वायर थीटा, फिर इसके प्लेस पे देखो, इसको प्लेस पे हम क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे, तो क्या लिखोगे, minus ten cos theta minus cos theta, ठीक है। इधर वन था ना, तो यहाँ पे कुछ नहीं, यानी कि वन है। बात समझ में आ रही है ना, कैसे कर रहे हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, समझ में आ जाएगा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसे सॉल्व करते थे वैसे ही तो कर रहे हैं। देखो अगर आपको ये ज़्यादा डिफिकल्ट लग रहा है ना, तो एक काम करने का पता है क्या, ये जो कॉस थीटा है ना, इसके प्लेस पे एक्स पुट कर दो। अगर आप यहाँ पे एक्स रख दोगे, यहाँ पे एक्स रख दोगे, तो फिर आपका ये जैसे आप पहले क्या करते थे वैसे ही हो जाएगा, ठीक है। तो वैसे भी कर सकते हो, या फिर अगर आपको ऐसे डायरेक्टली समझ में आता है तब तो बहुत अच्छी बात है। चलिए अभी डायरेक्टली कर रहे हैं तो ऐसे ही करेंगे। अगले क्वेश्चन में मैं आपको ऐसे वाला भी करके समझा दूंगी कि ये कैसे होगा, ठीक है। तो अभी क्या होगा यहाँ पर देखो जी, इसमें से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, टू कॉस थीटा को कॉमन ले सकते हैं, ले लेते हैं ना टू कॉस थीटा को कॉमन, ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा, ये बाहर जा चुका है, इधर दो बार था ना तो एक तो बाहर गया, यानी एक बचा हुआ है, ठीक है। फिर यहाँ पे माइनस टेन आ जाएगा। उसके बाद यहाँ से हम लोग क्या कॉमन ले सकते हैं, माइनस वन को बाहर ले लेते हैं, यहाँ पे आ जाएगा कॉस थीटा और माइनस यहाँ पे क्या आएगा, अच्छा इधर टेन नहीं आएगा, इधर फाइव आएगा, ठीक है। बाय मिस्टेक मैंने टेन लिख दिया था, ठीक है, तो सही कर लीजिए। देखो टू कॉस थीटा को बाहर निकाला ना, तो यहाँ से ये गया, इधर कॉस थीटा आएगा, फिर टू फाइव से क्या होता है टेन होता है, यहाँ पे फाइव आएगा, ठीक है। फिर इधर से मैंने माइनस वन को बाहर लिया तो कॉस थीटा माइनस फाइव आ जाएगा which is equal to zero, ठीक है। अब देखो cos theta minus five, cos theta minus five, तो इसको हम एक ही बार लिखेंगे कॉस थीटा माइनस फाइव, फिर दूसरे वाले ब्रैकेट में ये लिख देंगे two cos theta minus one which is equal to zero. अब आगे क्या करना है वो तो आप जानते ही हैं, इसके इक्वल में जीरो लिखेंगे, फिर इसके इक्वल में जीरो, देखिए ऐसे यहाँ पे लिखेंगे cos theta minus five which is equal to zero और two cos theta minus one which is equal to zero. अब क्या करेंगे, देखिए माइनस फाइव को उस साइड ले लेते हैं तो क्या हो जाएगा cos theta which is equal to plus five, और यहाँ पर कॉस थीटा का वैल्यू आपको क्या मिलेगा, ध्यान से देखिएगा, माइनस वन को उधर लिया तो प्लस वन, टू को उधर लिया तो ये चला जाएगा नीचे, मतलब डिवाइड में, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कॉस थीटा के आपको दो वैल्यूज मिले हैं, एक तो ये मिला है, दूसरा ये मिला है, तो हम कौन सा लें, कौन सा लें। हमने क्या सीखा है कि ये जो आपका कॉस थीटा है ये हमेशा माइनस वन और प्लस वन के बीच में ही होता है, ठीक है। तो अगर मैंने कॉस थीटा का वैल्यू फाइव लिया तब तो नहीं चलेगा ना, ये तो प्लस फाइव है, इससे आगे जा रहा है, तो ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ये लिख दिया, सिंस यहाँ पे लिख दीजिएगा, since Cos theta lies between minus one and plus one, so therefore cos theta can not be equal to five, है ना, ये फाइव नहीं हो सकता, हेंस तो फिर कॉस थीटा का वैल्यू क्या होगा, hence cos theta is equal to one upon two, ठीक है। तो ये वन अपॉन टू जो है ना, ये इन दोनों के बीच में आता है, ओके। तो कॉस थीटा का वैल्यू ये हो गया। बात समझ में आ रही है आपको? तो ये लीजिए, यहाँ पे आपका सिक्स क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। मुझे नहीं लगता कि इसमें ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट था, सब कुछ पहले जैसा ही था, ठीक है। तो चलिए आप लोग देखिए इसको। यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर सेवन, तो इसमें देखिए क्या बोला जा रहा है कि find the acute angle theta such that two cos square theta which is equal to three sine theta, okay. हमें यहाँ पे थीटा का वैल्यू बताना है। अभी ये एक्यूट एंगल का मतलब क्या होता है, वो एंगल जो 90 डिग्री से कम हो, जैसे कि 60 हो गया, 45 हो गया, 30 हो गया, ठीक है। तो ये सभी क्या होते हैं, 90 डिग्री से कम होते हैं ना, राइट। तो अभी हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, बहुत ही सीधा सा और सिंपल सा है, बस आप लोग ध्यान से देखते जाइएगा। ये दिया गया है two cos square theta which is equal to three sine theta. तो हम एक काम करते हैं, ये जो थ्री साइन थीटा है ना, इसको इस साइड ले लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, देखो two cos square theta minus, देखो जब ये इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, minus three sine theta which is equal to zero, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए पता है आपको, इधर क्या है कॉस स्क्वायर थीटा है, तो कॉस स्क्वायर थीटा के प्लेस पे हम साइन ला सकते हैं क्या, सोचिए ज़रा, तो ला सकते हैं ना, कैसे। देखो इसका वैल्यू मैं ना ये लिख सकती हूँ, क्या लिख सकती हूँ आप, सबसे पहले ये आइडेंटिटी देख लो, ये देखो sine square theta plus cos square theta is equal to क्या होता है, वन होता है। अब यहाँ से मुझे सपोज करिए कि मुझे ना इसका वैल्यू चाहिए, कॉस स्क्वायर थीटा चाहिए, तो मैं क्या करूँगी, ये साइन स्क्वायर थीटा को उस साइड ले लूँगी, तो फिर क्या हो जाएगा, देखो कॉस स्क्वायर थीटा मुझे क्या मिलेगा, वन माइनस, जब ये उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा ना, ये इधर प्लस में, जब उस साइड जाएगा तो माइनस में, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस साइन स्क्वायर थीटा। कहाँ से लिखा मैंने, ये आइडेंटिटी का यूज़ किया ना, पता है ना आपको, देखो इसको उस साइड लिया, कॉस स्क्वायर थीटा के प्लेस पे ये लिख दिया, फिर minus three sine theta which is equal to zero, ठीक है। बात समझ में आ रही है, इसको थोड़ा और ऊपर लिखना चाहिए था, चलो फिर भी ठीक है। ओके, अब इस टू का मल्टीप्लाई अंदर कर दो तो क्या हो जाएगा, टू वन ज़ा टू माइनस यहाँ पर टू इंटू दिस, तो टू साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है ना, फिर minus three sine theta which is equal to zero, okay. अब देखो हम लोग इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, देखो यहाँ पे हम एक काम करेंगे, ये जो है ना यहाँ से ये माइनस हटाने की कोशिश करते हैं, ये जो माइनस है ना इसको हटाने की कोशिश करते हैं, तो ये माइनस कैसे हटेगा, हम क्या करेंगे हर एक टर्म में माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो जब माइनस से आप मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ से ये माइनस हट जाएगा, यहाँ पे क्या आएगा टू प्लस टू, ठीक है, plus two sine square theta, right. उसके बाद ये माइनस में है तो ये भी प्लस में हो जाएगा थ्री साइन थीटा, और यहाँ पर क्या होगा, ये देखो ये प्लस में है, इसको मैं इधर ले लेती हूँ, ये माइनस में हो जाएगा। अच्छा मैंने ऐसा क्यों किया, ठीक है, ऐसे नहीं कर सकते थे, इसको सॉल्व कर सकते थे, पर एक प्रॉपरली लिखना चाहिए ना। आपको पता है ना जो स्क्वायर वाला टर्म होता है वो हमेशा पॉजिटिव ही होता है। आपने कभी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन देखा होगा तो वहाँ पे ये पॉजिटिव होता था, इसीलिए मैंने इसको पॉजिटिव में चेंज कर दिया, ठीक है। बात समझ में आई, इतना समझ में आ गया, अभी इसके आगे का भी समझ जाओगे, बस ध्यान से देखते रहो। अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, याद है आपको पिछला वाला क्वेश्चन है ना, कुछ ऐसा ही था, ऐसे हमको मिला था, इधर कॉस था, इधर भी कॉस था, तो यहाँ पे देखो इधर साइन स्क्वायर थीटा, इधर भी साइन थीटा है, मतलब हम इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जैसा मतलब सॉल्व कर सकते हैं, जैसे हमने पिछला वाला किया था ना, सेम टू सेम उसी तरीके से, ठीक है। तो उसमें मैंने आपको एक्स वाला नहीं बताया था, तो यहाँ पे मैं आपको एक्स वाला बता देती हूँ, ठीक है। आप ऐसे डायरेक्टली भी कर सकते हो, डायरेक्टली करोगे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको दोनों ही सीखना चाहिए। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो साइन थीटा है ना, यहाँ पे लिखेंगे let sine theta is equal to x, यानी ये जो साइन थीटा है इसके प्लेस पे हम लोग एक्स रखेंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे टू साइन स्क्वायर थीटा है, तो साइन थीटा कितना एक्स, मतलब यहाँ पे आ, क्या हो जाएगा एक्स का स्क्वायर प्लस इधर थ्री, इधर क्या है साइन थीटा, तो साइन थीटा के प्लेस पे एक्स लिख दिया, minus two which is equal to zero, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल गया। अब इसको सॉल्व कर दीजिए, यहाँ पे क्या है टू और यहाँ पे टू, तो टू इंटू माइनस टू, यहाँ पे माइनस फोर आ जाएगा। दो फैक्टर्स बताइए तो क्या हो जाएगा पता है आपको, ये देखो फोर और वन, राइट, और ये माइनस में रहेगा, ये प्लस में रहेगा। देखो फोर माइनस वन करेंगे तो प्लस थ्री आएगा, और यहाँ पे फोर वन ज़ा फोर इंटू माइनस वन करेंगे तो माइनस फोर आएगा, ठीक है। तो अब इसको लिखते हैं two x square plus four x minus x minus two which is equal to zero. यहाँ से हम लोग टू एक्स को बाहर ले लेते हैं, तो ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा एक्स, और फिर यहाँ पे प्लस टू टू ज़ा क्या होता है फोर होता है, यानी यहाँ पर क्या आ जाएगा टू, ठीक है ना। फिर उसके बाद यहाँ से हम माइनस वन को बाहर ले लेते हैं, ब्रैकेट के अंदर एक्स प्लस टू आएगा which is equal to zero, तो x plus two x plus two, तो इसको एक ही बार लिखना। उसके बाद फिर दूसरे ब्रैकेट में two x minus one which is equal to zero. अब इसको हम कैसे लिख सकते हैं, x plus two which is equal to zero और two x minus one which is equal to zero. अब यहाँ से देखो x is equal to plus two को उधर लेंगे तो माइनस टू हो जाएगा, और यहाँ पर x का वैल्यू क्या मिलेगा, माइनस वन को उधर ले लो तो प्लस वन अपॉन में टू, टू को भी उधर लिया ना, तो यहाँ पे आपको x के दो वैल्यूज मिले हैं, एक तो माइनस टू और दूसरा क्या मिला है वन अपॉन टू, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, वापस से ये जो साइन थीटा है ना, मतलब साइन थीटा को हमने एक्स अज्यूम किया था, तो अभी एक्स के प्लेस पे हम लोग साइन थीटा लिखते हैं। तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं कि देयरफॉर एक्स के प्लेस पे साइन थीटा लिख देते हैं, sine theta which is equal to minus two और sine theta which is equal to one upon two. अब मैंने आपको क्या बताया है, ये जो आपका साइन थीटा है, ठीक है, इसका वैल्यू हमेशा माइनस वन और प्लस वन के बीच में होता है। यहाँ पर क्या है ज़रा देखिए तो ये क्या है, ये तो माइनस टू है, तब तो ये नहीं चलेगा, है ना, माइनस वन और वन के बीच में होना चाहिए, ये तो माइनस टू है मतलब ये नहीं चलेगा। ये चलेगा क्या वन अपॉन टू, हाँ हाँ ये तो चलेगा। तो अब यहाँ पर आप लिखोगे क्या, देखो यहाँ पे आपको लिखना चाहिए कि सिंस Sine theta lies between minus one and plus one. Okay, so therefore क्या लिखेंगे, sine theta can not be minus two, ये माइनस टू के इक्वल नहीं हो सकता। सो देयरफॉर साइन थीटा यहाँ पे आप क्या ले लोगे, sine theta is equal to one upon two. Okay, समझ में आया कैसे किया। उसके बाद अब मेरी बात को आप लोग ध्यान से सुनिएगा, ये जो मैंने यहाँ पे लिख दिया साइन थीटा, ओके, अब वन अपॉन टू कब होता है, जब साइन थर्टी डिग्री होता है तब, यानी वन अपॉन टू के प्लेस पे मैं ये लिख सकती हूँ साइन थर्टी डिग्री, राइट। अब देखो इधर साइन थीटा इधर साइन थर्टी डिग्री, तो दोनों को जब हम कंपेयर करेंगे तो थीटा का वैल्यू आपको क्या मिलेगा, क्या मिलेगा, थर्टी डिग्री मिलेगा ना। तो यहाँ पे लिख दीजिए therefore theta which is equal to thirty degree. हमें यही बताना था ना, find the acute angle theta, हमने बता दिया थीटा कितना आ गया, थर्टी डिग्री आ गया। ओके, बात समझ में आई आपको। तो ये लीजिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर, ये जो है क्वेश्चन नंबर सेवन ये कंप्लीट हो चुका है, तो आप लोग इसको लिख सकते हैं। ये जो आपका एट्थ क्वेश्चन है ना, ये सेवन के जैसा ही है। देखिए इसमें भी आपको वही फाइंड करना है, find the acute angle theta, और यहाँ पे दिया क्या है, five tan square theta plus three which is equal to nine sec theta, ठीक है। तो अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, हमें यहाँ पे इसे सॉल्व करके ना थीटा का वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो बहुत ही सिंपल सा सीधा सा है, ध्यान से देखते जाइएगा। हम सबसे पहला काम ये करते हैं, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना, इसको आप इधर ले लो तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिएगा ध्यान से, five tan square theta plus three, इसको इधर ले लो तो क्या हो जाएगा, माइनस नाइन सेक थीटा, है ना। इधर ये प्लस में, जब इस साइड आएगा तो माइनस में हो जाएगा, ठीक है ना। इतना तो आपको समझ में आता ही है। अब देखो यहाँ पर क्या है, टेन स्क्वायर थीटा, यहाँ पे सेक थीटा है, तो ऐसे नहीं चलेगा, अगर इधर सेक है तो इधर भी सेक होना चाहिए था। तो हमने आइडेंटिटी सीखी है ना, याद करिए किस आइडेंटिटी में सेक थीटा उधर फिर टेन थीटा रहता था, याद कीजिए, नहीं याद आ रहा, देखो मैं आपको याद दिला देती हूँ। इसमें रहता था ना one plus tan square theta which is equal to क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा होता है, ठीक है। तो अब देखो अगर आपको टेन स्क्वायर थीटा चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो वन दिखाई दे रहा है इसको उस साइड ले लेंगे, यानी यहाँ पर होगा क्या, देखो फाइव तो ऐसा ही रहेगा। अभी देखो टेन स्क्वायर थीटा क्या होगा, वन को उधर ले लो तो यहाँ पे क्या मिलेगा, sec square theta minus one. क्या किया मैंने बताइए, ये जो वन था ना इसको उस साइड ले लिया, उधर में लेकर के गई तो ये इधर प्लस में उधर गया तो माइनस में, मतलब टेन स्क्वायर थीटा का वैल्यू हमें क्या मिला, sec square theta minus one, ठीक है। फिर यहाँ पे प्लस थ्री लिख देते हैं, ठीक है, प्लस थ्री, या फिर पहले इसको लिख लो, बाद में वो कांस्टेंट लिख लेना, है ना। रूल के हिसाब से देखा जाए तो पहले क्या रहता है, पहले ये रहता है फिर बाद में ये, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस नाइन सेक थीटा लिख दिया, उसके बाद plus three which is equal to zero, ठीक है। इतना बात आप लोग को समझ में आया। अब फाइव का मल्टीप्लाई अंदर कर दीजिए तो यहाँ पे हो जाएगा five sec square theta minus five, फिर माइनस है ना, फाइव वन ज़ा फाइव, ठीक है। फिर यहाँ पे minus nine sec theta plus three which is equal to zero. अब देखो क्या होगा यहाँ पे, हाँ इसको अभी हम ऐसे लिखते हैं, देखो फाइव सेक स्क्वायर थीटा और इसको लिख लेते हैं माइनस नाइन सेक थीटा, फिर माइनस फाइव प्लस थ्री, यहाँ पे आ जाएगा minus two which is equal to zero. आपको पता है ना कैसे, ये देखो पाँच में से तीन को घटाएंगे तो दो आएगा, बड़े नंबर के आगे कौन सा साइन है माइनस का, तो इसीलिए यहाँ पे माइनस आ जाएगा, ठीक है। अब आप इसको कैसे सॉल्व कर सकते हो, जैसे आपने पिछला वाला किया था उसी तरीके से इसको भी सॉल्व कर दीजिए। यहाँ पे फाइव है, इधर टू है, डायरेक्टली कर रही हूँ यहाँ पे, अभी मैं एक्स अज्यूम नहीं कर रही हूँ, अगर आपको करना है तो वैसे करो, चलेगा, आपकी मर्जी, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे डायरेक्टली कर देती हूँ। तो यहाँ पे क्या है फाइव, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया फाइव, इधर क्या है टू, तो टू लिख दिया, दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे माइनस टेन आ जाएगा। अभी इसके दो फैक्टर्स बताइए कि हमें ना मल्टीप्लाई करने पे ये मिलना चाहिए और प्लस या माइनस करने पे ये मिलना चाहिए, तो क्या हो सकता है, ये हो सकता है ना टेन और वन, ठीक है। माइनस में क्या होगा, तो ये माइनस में होगा, ये प्लस में होगा, तो लिख दें यहाँ पे, देखो फाइव सेक स्क्वायर थीटा, फिर उसके बाद ये फाइव है, थोड़ा अच्छे से लिखते हैं, है ना, नहीं तो लगेगा कि एस है। देखो ये फाइव है और ये आपका एस है, ठीक है। फिर यहाँ पे इसके प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, देखो माइनस टेन सेक थीटा, फिर plus sec theta minus two which is equal to zero. ये थीटा है, थोड़ा अच्छे से बनाते हैं, ये लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हम लोग क्या कॉमन ले सकते हैं, इसमें से क्या कॉमन ले सकते हैं, तो फाइव सेक थीटा को हम लोग कॉमन ले सकते हैं, तो फाइव सेक थीटा को मैंने बाहर ले लिया ब्रैकेट के अंदर, यहाँ पे सेक थीटा आएगा, देखो दो बार था, एक को बाहर लिया, एक तो है ना, फिर यहाँ पे माइनस फाइव टू सा क्या होता है टेन होता है, यहाँ पे टू आ गया, ठीक है। उसके बाद इसमें से हम लोग किसको बाहर ले, तो यहाँ पे वन को बाहर लेते हैं, प्लस वन को, तो ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा sec theta minus two which is equal to zero, ठीक है। तो सेक थीटा माइनस टू इधर पे भी इधर पे भी, तो इसको एक ही बार लिखना इस प्रकार से, सेक थीटा माइनस टू, फिर इन दोनों को एक साथ ले लो, five sec theta plus one which is equal to zero, ठीक है। ध्यान से बस देखते रहिए, आंसर मिलेगा आपको, ज़्यादा बोर मत होइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, देखो sec theta minus two which is equal to zero और five sec theta sec theta plus one which is equal to zero, ठीक है, plus one which is equal to zero. अब क्या होगा, देखो यहाँ से हमें सेक थीटा का वैल्यू क्या मिलेगा, यहाँ पे लिखेंगे therefore sec theta which is equal to minus two को उधर लिया तो प्लस टू हो गया, और यहाँ पर देखो सेक थीटा का वैल्यू क्या मिलेगा, प्लस वन को उधर लिया तो माइनस वन, फाइव को उधर लिया तो ये अपॉन में हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सेक थीटा का वैल्यू क्या क्या आया है, दो आया है और इधर क्या आया है माइनस वन अपॉन फाइव, ठीक है। तो मैंने आपको जो वैल्यूज बताई थी वो मैंने आपको कॉस थीटा और साइन थीटा का बताया था, ठीक है। तो हम एक काम करते हैं, अभी इसके अंदर ज़्यादा नहीं जाएंगे, हम एक काम करते हैं, ये जो सेक थीटा है ना इसको हम लोग, अ, किस में कन्वर्ट कर देते हैं, देखो जो भी आएगा आंसर ना उसको आप साइन और कॉस में कन्वर्ट करने की कोशिश करना, ठीक है। तो सेक थीटा को हम लोग किस में कन्वर्ट कर सकते हैं बताइए, sec theta is equal to क्या होता है, हमने सीखा है ना, Sec theta is equal to क्या होता है, वन अपॉन कॉस थीटा। मतलब अगर आपको कॉस थीटा का वैल्यू चाहिए तो इन दोनों को इंटरचेंज कर दोगे, इसको इधर इसको इधर, यानी cos theta which is equal to क्या हो जाएगा, वन अपॉन सेक थीटा। मतलब अगर हमें कॉस थीटा चाहिए तो हम लोग क्या करते हैं, ये जो सेक थीटा है इसका रेसिप्रोकल कर देते हैं। मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे कि therefore cos theta is equal to, इसका रेसिप्रोकल कर दो, ठीक है, ये सेक थीटा को हम चेंज कर रहे हैं कॉस थीटा में, ओके, तो इसका रेसिप्रोकल, इसके नीचे कुछ नहीं यानी कि क्या है, वन है, तो यहाँ पे कॉस थीटा क्या आ जाएगा, वन अपॉइंट टू, ठीक है। फिर यहाँ पे और ये लिख करके दिखाना नहीं है, बस आपके समझने के लिए था। इधर देखो, अब यहाँ पे इसे भी हम लोग कॉस थीटा में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो फिर यहाँ पे हो जाएगा कॉस थीटा, इसका रेसिप्रोकल कर दो तो यहाँ पे माइनस फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें कॉस थीटा के दो वैल्यूज मिले, एक तो ये दूसरा ये, तो कौन सा हम लोग ले, हमने आ, मैंने आपको क्या बताया, जो कॉस थीटा का वैल्यू है वो माइनस वन और वन के बीच में आएगा, ठीक है। ये क्या है, माइनस फाइव है, तो ये नहीं चलेगा, अच्छा ये चलेगा, हाँ हाँ ये चलेगा। तो चलिए लिखते हैं, क्या लिखेंगे, देखिए बहुत ही सीधा सा सिंपल सा, बस थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है, पर आ, है तो अभी करना पड़ेगा ना आपको, आपको ये ऑप्शन नहीं है। तो चलो कौन सा ले ले, पहले ये लिखना चाहिए हमको कि सिंस, यहाँ पे लिखेंगे since cos theta lies between minus one and plus one, ठीक है, minus one and plus one, so therefore cos theta can not be equal to, ये इसके बराबर नहीं हो सकता, ठीक है, ये माइनस फाइव नहीं हो सकता, so therefore cos theta is equal to क्या हो जाएगा, वन अपॉइंट टू। अब मुझे बताइए कि वन अपॉइंट टू कब होता है, कॉस कितना एंगल होता है तब जाके वन अपॉइंट टू आता है, तो याद करिए, याद आया आपको, नहीं याद आया, चलिए मैं याद दिला देती हूँ। कॉस सिक्सटी डिग्री क्या होता है, वन अपॉइंट टू होता है, तो वन अपॉइंट टू के प्लेस पे मैंने क्या लिख दिया, कॉस सिक्सटी डिग्री, ठीक है, याद रखिएगा, ऐसे चाहिए तो लिख करके ना दिखा दो, cos sixty degree is equal to one upon two होता है, ठीक है। अब यहाँ पे कंपेयर करोगे तो आपको थीटा का वैल्यू क्या मिलेगा, सिक्सटी डिग्री मिलेगा। ये लीजिए, हो गया आपका क्वेश्चन सॉल्व, बस इतना ही करना था, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एट्थ क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, आप लोग देख सकते हो इसको। अब क्वेश्चन नंबर नाइन हम देखेंगे तो यहाँ पर हमें किसका वैल्यू बताना है, साइन थीटा का वैल्यू बताना है। और दिया क्या है, देखो three cos theta plus four sine theta which is equal to four. तो कैसे करेंगे इसको, देखिए एक काम करते हैं, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना, इसको आप उधर ले लो, तो क्या हो जाएगा, three cos theta which is equal to four minus four sine theta, ठीक। अब देखो यहाँ से हम लोग कुछ कॉमन निकाल सकते हैं क्या, तो देखो फोर यहाँ पे भी है यहाँ पे भी है, तो इसको बाहर ले लो, ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा वन माइनस साइन थीटा और इधर क्या आएगा थ्री कॉस थीटा, ठीक है ना।
अब अगला स्टेप क्या होगा हमारा, यहाँ पे हम एक काम करते हैं, स्क्वायर कर देते हैं। तो यहाँ पे लिखते हैं स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, ठीक है, दोनों साइड का स्क्वायर कर देते हैं, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। तो जब आप लोग स्क्वायर करेंगे तो थ्री का स्क्वायर तो नाइन हो जाएगा और इसका स्क्वायर क्या होगा, cos square theta is equal to, यहाँ पर फोर का स्क्वायर इज सिक्सटीन, फिर इधर क्या आ जाएगा वन माइनस साइन थीटा और फिर ये पूरे का स्क्वायर, ठीक है। अब देखो इसमें हम ना कौन सा फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं, A minus B the whole square का फॉर्मूला हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो क्या होगा, देखो इधर नाइन है तो नाइन रहने दो और फिर इधर कॉस स्क्वायर थीटा ऐसे ही रहने दो, यहाँ पे सिक्सटीन, इसको एक्सपांड कीजिए फॉर्मूले का यूज़ करके, तो क्या हो जाएगा वन का square one minus two A B, तो टू ए मतलब वन, ओके, और बी यानी साइन थीटा, तो यहाँ पे आ जाएगा two sine theta plus B square, B यहाँ पे क्या है साइन थीटा है, तो साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। कौन सा फॉर्मूला यूज़ किया इधर लिख करके आप बता सकते हो कि since A minus B the whole square is equal to क्या होता है, A square minus two A B plus B square, ठीक है ना। तो अब क्या करें, देखो एक काम करते हैं, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना, इसके प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं क्या नाइन, फिर यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा, रुको फॉर्मूला तो हमने सीखा ही है, है ना, थोड़ा इधर लिखती हूँ। देखो ये फॉर्मूला हमने, फॉर्मूला नहीं identity, sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है। तो अगर मुझे कॉस स्क्वायर थीटा चाहिए तो मैं साइन स्क्वायर थीटा को उस साइड ले लूँगी तो क्या हो जाएगा, देखो इसके प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, one minus sine square theta, ठीक है ना। अच्छा ये सब चेंजेस हम क्यों कर रहे हैं, क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, समझे ना। तो सॉल्व अगर आपको करना है तो ये सब कुछ चेंजेस आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब एक काम करो, क्या काम करेंगे, ये जो है ना ये 16 जो आपको दिखाई दे रहा है इसका मल्टीप्लाई ये अंदर कर दो, तो क्या हो जाएगा सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, यहाँ पे आ जाएगा minus thirty two sine theta, और sixteen into sine square theta यहाँ पे आ जाएगा plus sixteen sine square theta, okay. और यहाँ पे नाइन का मल्टीप्लाई अंदर कर दो तो क्या हो जाएगा नाइन वन ज़ा nine minus nine sine square theta, ठीक है। अब एक काम करते हैं, सुनिएगा बड़े ध्यान से, क्या काम करें, ये सारे टर्म्स को इधर ले ले, क्या इधर मत लो, रुको अभी इसको ऐसे रहने दो, sixteen minus thirty two sine theta plus sixteen sine square theta, ठीक है, इतना हमने कर दिया। अब क्या करेंगे, तो देखो एक काम करते हैं, ये जो दोनों टर्म्स है ना इन दोनों को हम उधर लेकर के जाते हैं, ठीक है, या फिर इसको इधर ले लो, कैसे भी कर सकते हो। तो ये दोनों को उधर लेकर के जाते हैं, तो ये जब उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, ये उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, ठीक है। तो इसको अगर सीधा से करके लिखोगे तो क्या होगा, ये सिक्सटीन का तो सिक्सटीन ही रहेगा, ध्यान से देखिएगा, या फिर मैं इधर जीरो ही लिख देती हूँ, ये सभी को उधर ले लिया, ठीक है। तो जीरो इज इक्वल टू यहाँ पे सिक्सटीन है तो सिक्सटीन ही रहेगा, minus thirty two Sine theta plus sixteen sine square theta, ठीक है। अब एक काम करो, ये नाइन को उधर लो तो ये माइनस नाइन हो जाएगा, अच्छा ये इधर जाएगा तो plus nine sine square theta हो जाएगा, ठीक है ना। बात समझ में आई आपके? अब उसके बाद इसको थोड़ा हम सीधा से करके लिखेंगे, यानी ज़ीरो को उधर लिखेंगे, पूरा ऐसे पलट देंगे, ठीक है। तो अब देखो क्या होगा, सिक्सटीन माइनस नाइन करोगे तो पहले ये स्क्वायर वाला करते हैं, हाँ। तो देखो sixteen sine square theta plus nine sine square theta, दोनों मिला करके क्या हो जाएगा, दोनों भी प्लस में है ना, तो दोनों प्लस में है क्या, हाँ दोनों प्लस में है ना, तो फिर दोनों को हम लोग जोड़ देंगे, तो सोलह और नौ कितना होता है, पच्चीस होता है। तो यहाँ पे आ जाएगा twenty five sine square theta. Okay, बात समझ में आई। तो ये दोनों तो हो गए। अब उसके बाद ये जो है minus thirty two sine theta, इसको आप यहाँ पर लिख दीजिए। अब उसके बाद क्या होगा, सिक्सटीन माइनस नाइन, तो सोलह में से नौ जाएगा तो कितना आएगा, सात आएगा, प्लस में कि माइनस में, तो प्लस में आएगा, plus seven which is equal to zero, ठीक है। इतना बात आपको समझ में आया। अब उसके बाद हमें क्या करना चाहिए सोचिए ज़रा। तो यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जैसा हमको दिख रहा है, यानी जैसे हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करते हैं उसी तरीके से इसको भी हम लोग सिंप्लीफाई कर सकते हैं। इधर क्या है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव लिखा है इंटू, इधर क्या है सेवन, तो सेवन, दोनों का मल्टीप्लाई करोगे सेवन फाइव से क्या होता है थर्टी फाइव, थ्री आ गया, सेवन टू ज़ा fourteen, three seventeen, one hundred seventy five. दो फैक्टर्स बता दीजिए, प्लस या माइनस करने पे ये आना चाहिए और मल्टीप्लाई करने पे ये मिलना चाहिए हमको। तो पता है यहाँ पे क्या होगा, देखो ये जो है ना यही आप लिख दो, क्योंकि ट्वेंटी फाइव अगर ये दोनों माइनस में रहेंगे ना तो हमें थर्टी टू मिल जाएगा और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर वन सेवेंटी फाइव आ सकता है। ओके, तो अभी इसके प्लेस पे हम ये लिखेंगे, समझ रहे हो ना मेरी बात को। तो अब यहाँ पे twenty five sine square theta, इसके प्लेस पे देखो minus twenty five sine theta, फिर यहाँ पे माइनस सेवन साइन थीटा लिखेंगे, plus seven which is equal to zero, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हम लोग क्या कॉमन ले सकते हैं, तो ट्वेंटी फाइव साइन थीटा को हम लोग कॉमन ले सकते हैं, तो इसको मैंने बाहर ले लिया, ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, ये तो बाहर जा चुका है, ट्वेंटी फाइव साइन थीटा बाहर जा चुका है, यहाँ पे दो बार था तो एक बार तो बचा है ना साइन थीटा माइनस, यहाँ पे क्या आएगा, ये पूरा के पूरा बाहर जा चुका है, यहाँ पर वन आएगा खाली, ठीक है। फिर यहाँ पे माइनस हम लोग क्या बाहर ले सकते हैं, सेवन को ले लो, तो ब्रैकेट के अंदर क्या आ जाएगा साइन थीटा, और सेवन वन ज़ा क्या होता है सेवन, यानी यहाँ पे माइनस वन आ जाएगा which is equal to zero. तो देखो साइन थीटा माइनस वन यहाँ पे भी यहाँ पे भी, तो इसको एक ही बार लिखोगे, ऐसे लिखोगे ना साइन थीटा माइनस वन, फिर दूसरे वाले ब्रैकेट में इसको लिखोगे twenty five sine theta minus seven which is equal to zero, ठीक है। अब आगे क्या करना है वो तो आपको पता है, लिखते जाइए, आगे का तो अब सिंपल हो गया ना, अब जो था बस इधर ही था, बाकी सब तो आगे का तो आप कर ही लेंगे। देखिए sine theta minus one is equal to zero और, और ट्वेंटी फाइव ये साइन है, ठीक है, दोनों ऐसे ऐसे दिख रहा है ना, पर मैंने ऐसे बना दिया, चलो ठीक है।
Sine theta minus seven which is equal to zero. अब देखिए यहाँ पे आपको साइन थीटा के ना वैल्यूज मिलेंगे, तो साइन थीटा का वैल्यू क्या मिलेगा, इधर करूँ मैं, चलिए अभी इधर करती हूँ, उधर बहुत ज़्यादा नीचे हो जाएगा, आपको कुछ दिखाई नहीं देगा तो कुछ समझ ही नहीं आएगा। चलो यहाँ पे लिखती हूँ, और sine theta is equal to, देखो ये जो है ना ये माइनस वन, इसको आप उधर ले लो तो क्या हो जाएगा, sine theta which is equal to plus one. और अब उसके बाद यहाँ पे twenty five sine theta minus seven is equal to zero. तो एक काम करते हैं, साइन थीटा का वैल्यू यहाँ से फाइंड करते हैं। तो देखो sine theta is equal to, ये जो माइनस सेवन है इसको उधर ले लो तो प्लस सेवन होगा, ट्वेंटी फाइव को उधर लोगे तो ये आ जाएगा नीचे, ठीक है। तो साइन थीटा के आपको दो वैल्यूज मिले हैं, एक तो वन मिला है, दूसरा सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव मिला है, ठीक है। तो कौन सा वैल्यू हम ले, हमने क्या सीखा था बताइए, हमने सीखा था कि ये जो साइन थीटा है ना, sine theta lies between minus one and plus one, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है वन, तो चलेगा, साइन थीटा का वैल्यू वन हो सकता है। तो यहाँ पे लिख देते हैं कि देयरफॉर, इधर लिखिएगा सिंस, ओके, यहाँ पे लिखेंगे sine theta is equal to one. अच्छा अभी इसको चेक करो ज़रा, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आंसर क्या आएगा। सपोज करो कि मैंने यहाँ पे सेवन लिख दिया, ट्वेंटी फाइव पॉइंट लगा दिया, ज़ीरो बढ़ा दिया, कितने बार में जाएगा, दो बार में जाएगा, है ना। तो यहाँ पे पचास आ जाएगा, ठीक है, यानी ज़ीरो पॉइंट और कुछ तो इसके आगे आएगा, तो ज़ीरो पॉइंट टू ये इस रेंज में है कि नहीं, इस रेंज में है ना, zero point two, zero point two यानी कि ज़ीरो से थोड़ा सा आगे, तो ये रेंज में आ रहा है। यानी ये जो साइन थीटा है ना, ये क्या हो सकता है, ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है, मतलब यहाँ पे आपको दो वैल्यूज मिले हैं, ठीक है। हर बार तो एक ही वैल्यू मिल रहा था, लेकिन यहाँ पे आपको दो वैल्यूज मिल गए, ओके। कैसे मिले पता चला ना, क्योंकि यहाँ पे सेवन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव है, सेवन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव को जब आप सिंप्लीफाई करोगे तो इस रेंज में ही आ रहा है, इसके और इसके बीच में ही आ रहा है, इसीलिए इसीलिए साइन थीटा के दो वैल्यूज होंगे, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन जो है वो हमने कंप्लीट कर लिया है, आप लोग देख सकते हो ये इसका सॉल्यूशन है। यहाँ पर देखिएगा ये आपका टेंथ क्वेश्चन है, तो इसमें ना हमें क्या बताना है, हमें यहाँ पर सेक थीटा का वैल्यू बताना है और ये दिया गया है, क्या दिया है इसे हम लोग लिख लेते हैं। देखो cosec theta plus cot theta which is equal to five, ठीक है, ये क्या है गिवन इन द क्वेश्चन, तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं गिवन, ठीक है। अब हम इसको कैसे सॉल्व करें, सोचिए जरा, दिमाग लगाइए। यहाँ पे cosec theta plus cot theta, तो देखो सबसे पहला काम हम क्या करेंगे पता है आपको, ये जो है ना कॉसेक थीटा, इसको हम लोग चेंज करेंगे किसमें, देखो ये कॉसेक थीटा के प्लेस पे हम ये लिख सकते हैं ना वन अपॉन साइन थीटा। आपने फॉर्मूला सीखा था ना एकदम स्टार्टिंग में, मैंने आपको बताया था cosec theta is equal to क्या होता है one upon sine theta, okay. फिर उसके बाद ये जो है कॉट थीटा, इसको भी ऐसे ही बदलने की कोशिश करो तो cot theta is equal to क्या होता है, क्या बताया था मैंने आपको, बताया था ना क्या होता है cos theta upon sine theta, तो इसके प्लेस पे हम लोग लिख देते हैं cos theta upon sine theta. समझ में आया क्या किया मैंने? देखो इसको मैंने ऐसे लिख दिया, ठीक है, इसका मतलब वही है क्योंकि cos theta is equal to one upon sine theta होता है, मैंने आपको बताया है। फिर cot theta is equal to क्या होता है, cos theta upon sine theta, ये भी बताया मैंने आपको, ओके। फिर यहाँ पे इज इक्वल टू फाइव, इसीलिए तो बोला था ना सारे फॉर्मूलों को अच्छे से आप लोग याद कीजिए तभी आप कर पाएंगे। अब देखो डिनोमिनेटर्स क्या है, सेम है, तो क्या करोगे, एक ही बार लिखेंगे आप लोग इसको। फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, one plus cos theta which is equal to five. अब एक काम करो, क्या करें, इसको उधर ले लो ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, one plus cos theta which is equal to five, sine उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा फाइव साइन थीटा। अब क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, ठीक है, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, दोनों साइड में ना स्क्वायर कर दीजिए। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो वन प्लस कॉस थीटा इस पूरे का स्क्वायर और फाइव का स्क्वायर क्या होता है, ट्वेंटी फाइव होता है, आप जानते ही हो, और इसका स्क्वायर हो जाएगा साइन, ये एस है, साइन स्क्वायर थीटा। इसको एक्सपांड कीजिए फॉर्मूला यूज करके, तो क्या हो जाएगा, वन का square is one plus two a b, यानी कि टू कॉस थीटा यहाँ पे आ जाएगा, उसके बाद प्लस बी स्क्वायर, बी यानी क्या, कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है ना, cos square theta which is equal to twenty five. ये जो साइन स्क्वायर थीटा है ना, मैं एक काम करती हूँ, इसको कॉस में चेंज करने की कोशिश करती हूँ, तो कैसे होगा, फॉर्मूला तो आप लोग जानते ही हो, मतलब आइडेंटिटी क्या जानते हैं हम, देखो sine square theta plus cos square theta is equal to क्या होता है, वन होता है। अब समझिए आपको साइन स्क्वायर थीटा चाहिए तो इसको आप उधर ले लो, तो इसके प्लेस पे क्या लिखोगे, वन माइनस, किसको ले रहे हो, इसको ना, तो one minus cos square theta यहाँ पर हम लोग लिख देंगे, ठीक है। अब क्या होगा, तो इधर तो जैसा है वैसा ही रहने दीजिए, ठीक है, इधर अभी कुछ चेंज मत कीजिए। इधर one plus two cos theta plus cos square theta which is equal to twenty five का मल्टीप्लाई अंदर कर दो, तो यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, वन सा twenty five minus twenty five cos square theta, ठीक है। अब एक काम करते हैं, क्या काम करें, ये सारे टर्म्स को इधर ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे one plus two cos theta plus cos square theta, इसको इधर लोगे तो ये माइनस में हो जाएगा और ये प्लस में हो जाएगा, plus twenty five cos square theta, ठीक है, cos square theta which is equal to zero. अब उसके बाद क्या होगा, देखो cos square theta plus twenty five cos square theta क्या हो जाएगा, दोनों मिलाकर के twenty six cos square theta. ध्यान से देख लीजिए, यही होगा ना, हाँ जी हाँ यही होगा। अब उसके बाद हम लोग क्या कर सकते हैं, देखो यहाँ पे इसको तो जैसा है वैसा ही लिख देते हैं, प्लस टू कॉस थीटा, ठीक है, तो ये हो गया और ये हो गया, ठीक है, ये दोनों हो गए, ये अभी बचा हुआ है और ये भी मैंने लिख दिया है। ये देखो वन माइनस ट्वेंटी फाइव क्या आएगा, minus twenty four which is equal to zero, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, वही जैसे, अ, पिछला वाला किया था उसी तरीके से इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर देखो क्या है, ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, यहाँ पे twenty six into twenty four minus twenty four, ठीक है। तो अभी देखो यहाँ पे आपको पूरा मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, आपको डायरेक्टली समझ में आ जाएगा। यहाँ पे क्या है, टू है ना, तो हमें टू चाहिए, ठीक है। तो दो फैक्टर्स हमको बताने पड़ेंगे, या फिर आप मल्टीप्लाई करके देख ही लो। वैसे मल्टीप्लाई नहीं किया ना तो आप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे वो दोनों फैक्टर्स पता है क्या होंगे, यही दोनों होंगे, क्योंकि 26 सिक्स माइनस ट्वेंटी फोर करोगे तो आंसर क्या आएगा, टू आता है कि नहीं, ठीक है। तो वो उतना मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट इधर से देख करके आप लिख सकते हो। यहाँ पे लिखिए twenty six cos square theta, फिर इसके प्लेस पे, मतलब ये इसके प्लेस पे क्या लिखोगे, देखो plus twenty six cos theta, फिर minus twenty four cos theta और minus twenty four which is equal to zero. समझ में आया मैं आपको क्या बताना चाह रही थी? देखो आप वैसे भी कर सकते हो, मल्टीप्लाई करना है तो करो, लेकिन अगर डायरेक्टली समझ में आता है ना तो इधर उतना बड़ा मल्टीप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ से मुझे समझ में आएगी, मुझे क्या चाहिए, टू चाहिए, तो इधर तो मिल रहा है, राइट। बात समझ में आ रही है। अब देखो इसमें से हम लोग क्या कॉमन ले सकते हैं, तो 26 कॉस थीटा को ले लेते हैं बाहर, तो ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, इधर कॉस थीटा आएगा, फिर ये तो जा चुका है ना, इधर प्लस वन आ जाएगा। यहाँ से माइनस ट्वेंटी फोर को ले लो बाहर, यहाँ पे आएगा कॉस थीटा, फिर यहाँ पर प्लस वन आ जाएगा which is equal to zero. तो कॉस थीटा प्लस वन यहाँ पे लिखते देखो कॉस थीटा प्लस वन, और यहाँ पर दूसरे वाले में ट्वेंटी सिक्स कॉस थीटा, फिर minus twenty four which is zero, ठीक है। अब आगे क्या करेंगे, आगे हमको कॉस थीटा के ना वैल्यूज मिलेंगे, चलिए आपको बताती हूँ। देखिए मैं इसको भी मिटा दे रही हूँ, आप लोग लिखिएगा अपनी नोटबुक में, ठीक है। मैंने मिटा दिया पर आप लोग को लिखना है। हम्म, चलिए आगे चलते हैं। अभी यहाँ से क्या मिलेगा हमको, पहले यहाँ पे लिखते हैं कि cos theta plus one is equal to zero, ठीक है। यहाँ पे लिखते हैं cos theta plus one is equal to zero और क्या लिखोगे, और twenty six cos theta minus twenty four, twenty six cos theta minus twenty four is equal to zero, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपको कॉस थीटा का वैल्यू मिलेगा क्या, इसको उधर ले लो तो cos theta is equal to minus one आएगा, या फिर या फिर इसको उधर ले लो, मतलब यहाँ से कॉस थीटा का वैल्यू निकालो तो जब ये उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा प्लस ट्वेंटी फोर, ये उधर जाएगा ट्वेंटी सिक्स, इसको कैंसिल करो तो टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, इधर टू वन ज़ा टू थ्री ज़ा, ठीक है। क्या आ गया ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। तो यहाँ पे हमें ना कॉस थीटा के दो वैल्यूज मिले, एक तो माइनस में माइनस वन मिला है और दूसरा क्या मिला है ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। हमको फाइंड क्या करना है, सेक थीटा बताना है, ठीक है। तो अभी देखो यहाँ से आप डायरेक्टली सेक थीटा नहीं निकाल सकते, सोचिए ज़रा कॉस थीटा का वैल्यू हमें क्या लेना चाहिए। वैसे अगर देखा जाए तो आप बोलोगे कि माइनस वन रह सकता है, कॉस थीटा माइनस वन रहेगा तो चलेगा, है ना, क्योंकि इसका पॉसिबल वैल्यू माइनस वन भी होता है, मैंने आपको बताया है। लेकिन इस क्वेश्चन के लिए ना कुछ और होगा। देखो अगर मैंने, आप ही सोचिए कि मैंने यहाँ पे रख दिया कॉस थीटा के प्लेस पे माइनस वन रख दिया, अगर मैंने यहाँ पर माइनस वन रखा तो क्या होगा, वन, यहाँ पे माइनस वन रखोगे तो one minus one which is equal to five sine theta, right. तो अब यहाँ से वन माइनस वन करोगे तो जीरो, और फाइव को इधर ले लोगे तो यहाँ पे जीरो आएगा, यानी साइन थीटा क्या आ जाएगा, जीरो। क्या होगा, साइन थीटा जीरो। अब देखो अगर ये साइन थीटा जीरो हो गया, साइन थीटा अगर जीरो हो गया तो फिर यहाँ पे क्या आएगा, नॉट डिफाइंड, क्योंकि हम जानते हैं जब भी डिनोमिनेटर में जीरो रहता है तो फिर नॉट डिफाइंड। देखो इधर डिनोमिनेटर में साइन थीटा है, फिर यहाँ पे भी साइन थीटा है, ठीक है, तो फिर कॉसेक थीटा क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइंड, कॉट थीटा भी क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइंड। तो ऐसे नहीं चलेगा, यानी कि कॉस थीटा का वैल्यू हम लोग माइनस वन नहीं ले सकते। तो यहाँ पे मैं लिख दूँ, क्या लिखेंगे, यहाँ पे हमें लिखना चाहिए कि when cos theta is equal to minus one, जब हम कॉस थीटा ले रहे हैं माइनस वन, देन तब साइन थीटा कितना हो जा रहा है, तो साइन थीटा हो जा रहा है आपका zero. Okay, so therefore cosec theta and cot theta are not defined. ठीक है, यहाँ पे लिख दीजिए, so therefore cosec theta and cot theta, cot theta are not defined. Okay, ये दोनों क्या हो जाएंगे, नॉट डिफाइंड हो जाएंगे। So therefore cos theta can not be equal to minus one, ये माइनस वन के इक्वल नहीं हो सकता। ठीक है, इतना बात आप लोग को समझ में आया। अब उसके आगे थोड़ा बढ़ते हैं। देखो कॉस थीटा का हमको दूसरा वैल्यू क्या मिला है, ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। तो लिखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे लिख देते हैं कि therefore cos theta which is equal to twelve upon thirteen. हमें कॉस थीटा चाहिए था क्या, देख लीजिए ज़रा, हमें तो सेक थीटा चाहिए था, लेकिन इस कॉस थीटा की मदद से हम लोग सेक थीटा बता सकते हैं। अच्छा एक और बात सुनिएगा बड़े ध्यान से, ये, अ, कॉस थीटा का वैल्यू ट्वेल्व अपॉन थर्टीन हो सकता है क्या, हो सकता है, क्योंकि जब आप इसको डिवाइड करेंगे ना, डिवाइड करके देखिए आपको पॉइंट में ही कुछ आंसर मिलेगा। ठीक है, चलो मैं आपको डिवाइड करके भी एक बार बता देती हूँ, कुछ भी कंफ्यूजन रहना नहीं चाहिए। यहाँ पे लिखते हैं cos theta is equal to twelve upon thirteen. अब जरा डिवाइड करके देखो, इधर ट्वेल्व इधर थर्टीन, पॉइंट लगाओगे जीरो बढ़ाओगे, ठीक है, तो देखो यहाँ पे जीरो पॉइंट और कुछ तो आएगा, जीरो पॉइंट कुछ तो मतलब क्या, माइनस वन और प्लस वन के बीच में आएगा, राइट, है ना। तो कॉस थीटा का वैल्यू ये हो सकता है। अभी देखो इसकी मदद से सेक थीटा आप कैसे निकाल सकते हो, यहाँ पे लिख देना कि therefore cos theta is equal to, अ, ये दिया है ना, तो सेक थीटा, सेक थीटा हमें चाहिए था, तो sec theta is equal to क्या हो जाएगा, इसका रेसिप्रोकल कर देंगे। Sec theta is equal to क्या होता है, वन अपॉन कॉस थीटा, क्या होता है फॉर्मूला पता है ना, one upon cos theta. Okay, तो यहाँ पर लिखेंगे therefore sec theta which is equal to one upon cos theta कितना है, ट्वेल्व अपॉन थर्टीन है, तो अभी इसको ऐसे घुमा दो, ऐसे पलट दो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, sec theta which is equal to thirteen upon twelve. ठीक है, तो ये हो गया जी आपका फाइनल आंसर। यहाँ पे देखिए आपको कुछ भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इसको आप समझ लीजिए कि कॉस थीटा का वैल्यू माइनस वन नहीं हो सकता, वैसे तो रहता है, वैसे तो रहता है, लेकिन यहाँ पे नहीं हो सकता ना, क्योंकि माइनस वन रख दोगे तब तो साइन थीटा आ जाएगा जीरो, जीरो आ गया तब तो कोई मतलब ही नहीं है, वो तो नॉट डिफाइंड हो जाएगा ना, इसके लिए ऐसा हमें करना पड़ा, ठीक है। चलिए अभी क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में देखो कॉट थीटा का वैल्यू दिया है थ्री अपॉन फोर, और आगे क्या बोला जा रहा है, ये जो थीटा है ना ये पाई से बड़ा है और किससे छोटा है पता है आपको, थ्री पाई बाई टू से। अगर आपके टेक्स्ट बुक में यहाँ पे फोर है ना तो वो करेक्शन है, उसको आप सही कर लीजिएगा। यहाँ पे क्या आएगा, टू आएगा, ठीक है, फोर नहीं आएगा। अगर फोर है तो उसको हटा दो, उधर टू लिख लो, और अगर टू है तो फिर ठीक है, अच्छी बात है, ठीक। तो हमें यहाँ पे फाइंड क्या करना है, हमें four cosec theta plus five cos theta ये फाइंड आउट करना है। तो देखो अगर आपको इसका वैल्यू बताना है तो आपके पास कॉसेक थीटा का वैल्यू होना चाहिए और आपके पास कॉस थीटा का वैल्यू होना चाहिए। तो क्या करेंगे हम, इसकी मदद से कॉसेक थीटा और कॉस थीटा का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। तो कैसे होगा ये सब आपको बताती हूँ ना, वो तीनों आइडेंटिटीज याद है ना, बस उतना ही काफ़ी है आपके लिए। चलिए अभी आइडेंटिटी याद कीजिए, ये जो कॉट थीटा है इसकी मदद से हमें आ, मिल सकता है क्या कॉसेक थीटा, सोचो ज़रा, मिल सकता है ना। सबसे पहले यहाँ पे लिख देते हैं गिवन, ध्यान से आप लोग देखते जाइए, बहुत ही सीधा सा और सिंपल सा है। एक काम करते हैं, हम वो आइडेंटिटी लिखते हैं, क्या था, one plus cot square theta which is equal to cosec square theta, ठीक है ना, यही था ना, one plus cot square theta which is equal to cosec square theta. अब क्या होगा, कॉट थीटा के प्लेस पे ये वैल्यू रखो तो यहाँ पर आ जाएगा थ्री अपॉन फोर और फिर इसका स्क्वायर, ये फोर है, ठीक है, ये क्या है बच्चे, फोर, ठीक है, three upon four is equal to cosec square theta. अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन प्लस थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन, फोर का स्क्वायर करेंगे तो sixteen, which is equal to cosec square theta, ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं कॉसेक स्क्वायर थीटा। अब उसके बाद यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, तो सिक्सटीन वन ज़ा sixteen plus nine upon sixteen is equal to cosec square theta, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सोलह और नौ कितना होता है, पच्चीस होता है, यहाँ पे पच्चीस आ जाएगा, twenty five upon sixteen which is equal to cosec square theta, ठीक है। अब एक काम करते हैं, स्क्वायर रूट ले लेते हैं, है ना, स्क्वायर रूट ले लेते हैं तो फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए ये जो इसके सिर पे टू है वो यहाँ से गायब हो जाएगा, यहाँ पे खाली बस कॉसेक थीटा आएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे plus minus root over twenty five upon sixteen हो जाएगा, यानी कि cosec theta, cosec theta is equal to ये जो पच्चीस है इसको रूट के बाहर निकालो तो फाइव हो जाएगा, इसको निकालोगे तो फोर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सोलह था ना, तो ये जो सिक्सटीन है ये किसका स्क्वायर होता है, फोर का होता है, इसीलिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, फोर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मिला क्या, देखो cosec theta is equal to plus minus five upon four, ठीक है। तो अब हम ये कैसे पता करें कि ये प्लस में होगा कि माइनस में होगा, तो इसके लिए तो ये दिया गया है ना, यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे हम लिखते हैं सिंस थीटा जो है वो पाई से क्या है, पाई से बड़ा है और किससे छोटा है, तो थ्री पाई बाई टू से ये छोटा है, ठीक है। यानी ये कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, जरा सोचिए। ये क्या होता है आपको पता है ना, ये पाई होता है, ये पाई नहीं, ये पाई बाई टू होता है, ठीक है। ये क्या होता है, पाई होता है। ये क्या होता है, थ्री पाई बाई टू होता है, है ना। आपको पता है ना पाई मतलब वन एटी, इधर टू सेवेंटी, टू सेवेंटी यानी थ्री पाई बाई टू। और अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये टू पाई होता है। यहाँ पे क्या बोला गया है, theta lies between this and this, यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा। अब ये थर्ड क्वाड्रेंट किसका घर होता है, तो थर्ड क्वाड्रेंट घर होता है किसका, यहाँ पे देखो A S T C, tan और कॉट का। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर तो ये रहा देखो कॉसेक थीटा है, तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, निगेटिव होगा, यानी हम क्या लिखेंगे कि यहाँ पे लिखना चाहिए हमको theta lies in third quadrant, ठीक है। आप यहाँ पे लिखिए therefore theta lies in third quadrant, ठीक। तो यहाँ पर लिखिए therefore cosec theta is equal to क्या हो जाएगा, माइनस फाइव अपॉन फोर, ठीक। तो यहाँ पे हमें कॉसेक थीटा का वैल्यू मिल चुका है। अब ज़रा देखिए हमें किसका वैल्यू फाइंड करना पड़ेगा। हमने ये कॉसेक थीटा तो फाइंड कर लिया, अब हमें चाहिए कॉस थीटा। तो कॉस थीटा कैसे मिलेगा, सोचिए ज़रा। आपके पास कॉसेक थीटा है और कॉट थीटा है, इन दोनों की मदद से क्या हम लोग बता सकते हैं कॉस थीटा? सोचिए ज़रा, सोचिए, दिमाग पे जोर डालिए। तो अभी कैसे हम इसको सॉल्व करें, हमें कॉस थीटा कैसे मिलेगा, तो चलिए हम समझते हैं। एकदम ध्यान से आप लोग देखते रहिएगा, ठीक है, बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है। ये जो कॉसेक थीटा है ना, इससे हमको साइन थीटा मिल जाएगा। कैसे, हम लोग जानते हैं ना, ये जो साइन है, ठीक है, इसका दोस्त कौन होता है, इसका मित्र कौन है, कॉसेक थीटा है, राइट। तो अगर आपको साइन थीटा चाहिए तो आप क्या करोगे, ये जो कॉसेक थीटा है इसका रेसिप्रोकल कर दोगे तो फिर आपको साइन थीटा मिल जाएगा। सीखा है कि नहीं? देखो अगर आपको साइन थीटा चाहिए, ध्यान से देख लीजिए, ये सारे फॉर्मूले मैंने पहले बताए हुए हैं। Sine theta is equal to one upon cosec theta होता है, राइट। यानी हम क्या करेंगे, यहाँ पे कॉसेक थीटा का वैल्यू पुट करेंगे, क्या है, minus five upon four, minus five upon four. अब इसका, इसको ऊपर ले लो तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे लिखिए therefore sine theta is equal to minus four upon five, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमने साइन थीटा का वैल्यू निकाल लिया। अब हम क्या करेंगे, इस साइन थीटा की मदद से ना कॉस थीटा का वैल्यू निकालेंगे, ठीक है, क्योंकि हमने वो आइडेंटिटी सीखी है ना। कौन सी आइडेंटिटी आपने सीखी है, देखो वी नो दैट, हमें पता है, क्या पता है आपको, Sine square theta plus cos square theta is equal to क्या होता है, वन होता है। तो यहाँ पे देखो साइन थीटा का वैल्यू क्या है, माइनस फोर अपॉन फाइव, इसका स्क्वायर कर देंगे plus cos square theta is equal to यहाँ पे आ जाएगा वन, ठीक है। अब इसका स्क्वायर कर देंगे तो माइनस फोर का स्क्वायर यहाँ पे सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, है ना। फाइव का square is twenty five, minus का स्क्वायर करोगे तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा, minus into minus is equal to plus होता है। फिर यहाँ पे plus cos square theta which is equal to one, अब इसको उधर ले लो तो यहाँ पे क्या होगा, cos square theta is equal to one minus sixteen upon twenty five. अब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए, अभी देखो कॉस इसका वैल्यू मिल जाएगा आपको cos square theta is equal to twenty five one ज़ा twenty five minus sixteen upon twenty five, यानी यहाँ पे आएगा क्या, पच्चीस में से सोलह जाएगा तो कितना आएगा, नौ आएगा ना, पक्का नौ आएगा। देखो पंद्रह में से छः गया नौ, हाँ सही है। अब क्या करेंगे, टेकिंग स्क्वायर रूट ले ले, हाँ ऑन बोथ साइड्स, तो फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो कॉस ये जो इसके सिर पे टू है ना, ये यहाँ से गायब हो जाएगा क्योंकि आप स्क्वायर रूट ले रहे हो ना, तो स्क्वायर रूट से ये जो स्क्वायर है वो खत्म हो जाएगा। तो फिर यहाँ पे आएगा क्या, cos theta is equal to plus minus root over nine upon twenty five, ठीक है। अब एक काम करो, इसको बाहर निकाल दो इसके, तो जब आप बाहर निकालेंगे तो फिर यहाँ पे क्या आएगा, plus minus three upon five, ठीक है। अब हमें कैसे पता चले कि ये प्लस में होगा कि माइनस में होगा, तो यहाँ पे क्या बोला गया था, theta lies between pi and three pi by two. तो यहाँ पे हमें लिखना चाहिए कि since theta is greater than pi and less than three pi by two, ठीक है। थीटा ना इन दोनों के बीच में ही आएगा, यानी कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा। अब देखो जी थर्ड क्वाड्रेंट किसका घर है, थर्ड क्वाड्रेंट घर है किसका, टेन और कॉट का। यहाँ पे क्या है, कॉस है, मतलब ये किस में आएगा, माइनस में आएगा। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि therefore cos theta is equal to minus three upon five, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर हमने कॉस थीटा का वैल्यू निकाल लिया और फिर हमने यहाँ पे कॉसेक थीटा का भी वैल्यू निकाला था। अब क्या करना है, अब ज़्यादा कुछ नहीं करना, ये जो आपको बताना था ना इसमें वैल्यूज ला करके रख दो, बस आपको अभी देखो आपका फाइनल आंसर मिल जाएगा। कैसे मिलेगा चलिए मैं आपको वो भी करके बता देती हूँ। अब क्या करोगे, यहाँ पे जो भी आपको फाइंड करना है वो जरा लिख लीजिए। क्या दिया है देखो, therefore four cosec theta cosec theta plus यहाँ पे लिखोगे फाइव सेक थीटा, ठीक है। अब उसके बाद क्या करोगे, अब ज्यादा कुछ नहीं करना, वैल्यूज इधर रखो ना बस। देखो फोर कॉसेक थीटा कितना है, ये देखो माइनस फाइव अपॉन फोर लिख दूं मैं, minus five upon four plus यहाँ पे क्या है फाइव, और सेक थीटा के प्लेस पे हम क्या लिखेंगे माइनस थ्री अपॉन फाइव। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं माइनस थ्री अपॉन फाइव। अब देखिए अगर कुछ कैंसिल हो रहा है तो उसको कैंसिल कर दो। ये देखो चार से चार कट जाएगा और पाँच से ये पाँच कट जाएगा, इधर बचा क्या माइनस फाइव माइनस थ्री। अब इन दोनों को आ, क्या करेंगे हम प्लस कर देंगे, है ना, दोनों भी माइनस में है तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस एट, यानी इसका वैल्यू क्या आया माइनस एट। तो यहाँ पे लिख दीजिए therefore Four cosec theta plus cosec, थोड़ा स्पेलिंग रॉन्ग हो गया ना, सही करती हूँ, रुकिए ज़रा। ये देखिए क्या लिखेंगे हम यहाँ पर, therefore four cosec theta plus five sec theta which is equal to minus eight, ठीक है। तो ये लीजिए यहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर इलेवन भी कंप्लीट कर लिया। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये वीडियो में बस हम यहीं तक करने वाले हैं। अब जो इसके आगे के क्वेश्चंस हैं ना, उनको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे, ठीक है। और वहाँ से हमारा एक नया कंसेप्ट शुरू होगा, ठीक है। मतलब उसमें हमें कुछ नया सीखना है, तो जब वो मैं स्टार्ट करूँगी आपको बता दूँगी, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.